तो हम सब हिंदी मूवीज के फैंस तो है तो चांसिस है कि आज के जो कंट्री के बारे में जो बात करने वाला हूँ आपने कोई भी टाइप के मूवी जैसे सलमान खान, शारुक खान या या यश राज की मूवीज में 80s और 90s में कोई ना कोई dance sequence या पूरी की पूरी मूवी वहाँ पर जो शूट हुई है आज देखी होगी जी हाँ आज हम explore करने वाले हैं इस वीडियो में जानने वाले हैं और हाँ यह अगर आप honeymoon प्लान करने के हिसाब से वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो फूल एंड तक देखे क्योंकि इसमें आपका पूरा questions आंसर होने हो सारा budget भी आपको पता चल जाएगा कितना लगेगा आपको इस trip के लिए तो सबसे पहले जानते हैं कि Mauritius आता का पे है So Mauritius और Maudis को interchange मत कीजिए, mix मत कीजिए, Mauritius आता है इंडिया के west coast में जो आपको Mumbai और Gujarat के तरफ से पढ़ेगा तो basically Mauritius African continent के पास आता है और एक island nation है, यह Indian Ocean में ही located है तो हमें यहाँ से इंडिया से जाने के लिए आपको ज़्यादा problems नहीं होते हैं, काफी आसानी से वहाँ पे आप पहुँच जाते हो Secondly बात करते हैं कि Mauritius जाने का best time of the year क्या है So Mauritius जाने का best time of the year आपको बारिश के season के बात पड़ेगा which would be from the month of September to the month of May So अगले segment में अभी बात करते हैं कि आपको Mauritius जाने के लिए visa लगेगा कि नहीं तो आपको मैं एक बहुत अच्छी खुश खबरी दे देता हो कि Mauritius जाने के लिए आपको visa है पर visa is free and visa is on arrival याने कि आपको कोई भी type का fees वहाँ पर जाके नहीं भरना पड़ेगा सिर्फ आपको आपको आपकी passport लेके जाना है जहाँ पे 6 months की validity चाहिए आपको and you got to have your return flight tickets as well as hotel reservation जो तो कोई भी traveler करता ही करता है और आप Mauritius आराम से explore कर सकते है and no hassles so Mauritius के पैसे के बार में बात कर लेते हैं currency क्या है और आप क्या expect कर सकते हो so Mauritius की currency officially उसका नाम है the Mauritian rupee so आपको ध्यान रखना है कि उनका एक Mauritian rupee हमारे 1 rupee 75 पैसे की बराबरी करता है तो ज्यादा difference नहीं है तो ज्यादा महेंगा भी नहीं है इससाब से इसके अलावा अगर आपके पास foreign exchange card या आपके पास credit card है तो भी आपके लिए बहुत बढ़ी आ रहेगा उसमें आप अराम से वहाँ पे जाके यूज कर सकते हैं you will not have any problems when it comes to money in Mauritius so Mauritius पोचने का तरीका is the only way you can reach Mauritius is by taking a flight तो इंडिया से flights की frequency काफी अच्छी है वहाँ पे जाने के लिए पर slightly अगर आप compare करोगे तो आपको Maldives के comparison में थोड़ा महेंगा बढ़ सकता है तो अगर आप मुंबै से mostly flight पकड़ने की planning या तैयारी करोगे तो आपको सबसे सस्रे flights पढ़ेंगे तो जैसे कि मैं आपको आगे आपको screen पर दिखा रहा हूँ ये सारे options आपको रहेंगे when it comes to a flight to Mauritius ध्यान रखे कि flight duration भी थोड़ी लंबी हो सकती है तो इस चीज़ का ख्याल रखे अगर आपको direct flights मिलते हैं तो और भी अच्छा होगा आपके लिए Alright, so अभी हम बात कर लेते एक बहुत ही important चीज़ के बारे में जो है budget कि हम अगर Mauritius जा रहे हैं तो per day का budget हम क्या लेके जा सकते हैं और क्या expectation रख सकते हैं तो for the ease of people मैं ये budget को तीन segments में divide करने वाला हूँ तीन categories में राधर एक है हमारे budget travelers या backpackers, दूसरे है family वाले travelers और तीसरे है honeymoon या luxury service वाले travelers So budget traveler के हिसाब से अगर आप जा रहे हो या backpacker के हिसाब से जा रहे हो तो Maldi's में महेंगा जरूर है पर impossible नहीं है तो do it within budget वहाँ पर काफी सारे homestays के options है और budget stay hotels के भी options है जो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ So आपको खाना पीना, transportation, as well as आपका गुमना फिमना पकड़ोगे तो मेरे हिसाब से आपको दिन का at least 2500 रुपीस तो लगेगा ही लगेगा So आप उसी साब से मन बना के चलिए with the budget Secondly, as a family traveler जा रहे हो या group में आप जा रहे हो with your family So you have to keep in mind 4 लोगों का दिन का budget आप anywhere between a mid-range hotel और खाना पीना transportation with activities and sightseeing पकड़ोगे तो आपको 7 to 8,000 रुपीस लगेगा हा लगेगा वो अराम से है इतना तो cost आपका जा नहीं वाला है And lastly, as a honeymoon और a luxury traveler आप ये budget लेके जा सकते हो कि आप दिन का 12,000 and upwards अगर आप budget लेके रख रहे हो तो आपको more than sufficient रहेगा You can explore Mauritius in great style and luxury And you can explore everything within that price point अगर आप वो budget लेके birthday का जा रहे हो तो अभी जानते है कि हम Mauritius में क्या-क्या देख सकते हैं, कर सकते हैं और explore कर सकते हैं तो Mauritius में जैसे मैंने आपको बताए, एक island होने के वज़े से बीचिस तो वहाँ के बहुत ही beautiful, बहुत ही सुन्दर है, बहुत साफ सूत्रे है और बहुत variety है on all four sides of the island इसके अलावा आप Mauritius में जाएंगे तो आपको water sport activities भी भर-भर के हैं जैसे कि scuba diving and other activities साथ में ध्यान रखे कि Maldies, Mauritius जैसे एक थोड़ा बहुत premium location destination है तो आपको वहाँ पे cheese और activities थोड़े price ही पढ़ सकते है इसके लिए बहुत सारे लोग resort stay book करते हैं और सारी चीज़े उसके अंदर ही उनको मिल जाती है That is a better option मेरे हिसाब से So अभी एक और चीज़ हम बात कर लेते हैं कि हमारे इस Mauritius के trip में आपको कितना दिन का travel booking करना चाहिए और आपको क्या help लेनी चाहिए आपकी travel bookings करने के लिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ So basically अगर आप Mauritius की trip की planning कर रहे हो तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि थोड़ा सा ये complicated है in terms of आपको अगर self planning करनी है कि धेर सारे activities है और बहुत सारे options भी है वहाँ पे So you might get a little confused और शायद कुछ ना कुछ गरबर हो सकता है तो अगर आप कोई package tour company या tour operator के through जाते हो तो ये आपके लिए best option रहेगा कि आपके in that sense कि अगर आप as a family या honeymoon के हिसाब से आप जा रहे हो that should be the best option ज़्यादा ज़्यादा आपको per person का मैं आपको बता देता हो कि आप अगर जाओगे उस हिसाब से तो 4 night 5 days या 5 night 6 days एन average आप अगर trip book करते हो तो आपको per person का anywhere between 60 to 70,000 रुपीज per person का पड़ेगा for that trip for at least 5 days उस हिसाब से आप अगर luxury में और honeymoon में जाते हो तो complete packages भी ऐसे है जो आपको 1.4, 1.5, 1.6 lakhs के range में आ जाते है जो extreme best deals आपको मिल जाती है तो आप for that example make my trip में भी जाके चेक कर सकते हो Thomas Cook है यह सारी companies बहुत रेप्यूटेड है बहुत ही अच्छी service भी offer करती है in that price point for Mauritius So that was the video guys I hope आपको Mauritius की trip की planning करने के लिए ये वीडियो बहुत जादा helpful लगी होगी पसंद आया होगा तो please do not forget to like this video comment and share with your friends guys और अगर चैनल के साथ नहीं जुड़े और ने हो तो please subscribe का button दबा दीजे चैनल को बहुत मदद मिले की grow होने के लिए तभी तक मिलते हैं जल्द stay safe traveling bandah out